Hi friends, welcome to Archhiisworld. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल archhiisworld में। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत ही मज़े में होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही झटपट से बनने वाली बिरयानी की रेसिपी, जो कि बनने में बहुत ही ज़्यादा आसान है और खाने में बेहद स्वादिष्ट है। तो एक बार ज़रूर इस तरीके से इस रेसिपी को ट्राई करें। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते और रेसिपी को कर लेते हैं स्टार्ट। तो बिरयानी में डालने के लिए सबसे पहले मैंने दो आलू लिए हैं, एक शिमला मिर्च लिया है, देख सकते हैं थोड़ी सी धनिया की पत्तियां हैं और चार से पांच टमाटर हैं। नॉर्मल साइज़ में हमने इन सभी को कट कर लेना है। देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से वॉश करने के बाद कट कर लिया है। साथ में हम सोयाबीन का यूज़ करने वाले हैं इसके अंदर। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ सौ ग्राम सोयाबीन ली है, उसको पानी में अच्छे से भिगो के रख दिया है। यहाँ पर तड़का लगाने के लिए हमने लिया है साबुत मसाले, एक प्याज है और चार से पाँच हरी मिर्च है। इन सभी को हमने कट कर लिया है और इन सब का यूज़ करेंगे हम इस वेज बिरयानी को बनाने के लिए। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो पे बने रहें और इस रेसिपी को देखिए, आपको यकीनन ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। झटपट से तैयार होने वाली ये रेसिपी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो पतीले को मैंने रख दिया है गर्म होने के लिए। जैसे ही पतीला अच्छे से गर्म हो जाए तो इसके अंदर मैंने तकरीबन डेढ़ सौ ग्राम सरसों के तेल का यूज़ किया है। और जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो उसके अंदर सबसे पहले हमें डाल देने हैं साबुत मसाले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साबुत मसाले डालने के बाद जैसे उसकी खुशबू आनी स्टार्ट हो जाए तो उसके बाद मैंने यहाँ पर प्याज और हरी मिर्च को डाल दिया है। एक से डेढ़ मिनट तक हम प्याज और हरी मिर्च को इसके अंदर भूनेंगे। अच्छे से फ्लेम जो है वो फुल है और पतीला अच्छे से गर्म है तो बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा प्याज को भुनने में। तो देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर आ चुका है प्याज का। तो अब हम इसके अंदर डाल देंगे टमाटर और टमाटर के बाद डालेंगे हम धनिया की पत्तियाँ। थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ हम बचा लेंगे, बाद में गार्निशिंग के लिए यूज़ करेंगे और बाकी धनिया की पत्तियाँ जो है हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसको ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से चला लेंगे। एक से डेढ़ मिनट हम इसको और चलाएंगे और ये देख सकते हैं बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनने वाली है। इसको हम दम पे पकाने वाले हैं। तो वीडियो पे बने रहें और वीडियो को पूरा वॉच करें। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डेढ़ से दो मिनट के बाद कुछ इस तरीके का लुक है। प्याज को हमने और टमाटर को पूरा अच्छे से गलाना नहीं है, बस थोड़ा सा भुन जाए, कच्चापन उसका निकल जाए। तो अब हमने शिमला मिर्च जो कट करके रखी थी वो डाल देना है। बिरयानी हमारी बहुत ही कलरफुल बनने वाली है, बहुत स्वादिष्ट बनने वाली है। और इसके साथ ही हमने यहाँ पर आलू को भी इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो इसके बाद हम इसको चला लेंगे, एक से डेढ़ मिनट इसको और चला लेंगे और इसके बाद हम डाल देंगे इसके अंदर सारे मसाले। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। झटपट से बनने वाली ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही सिंपल तरीका है, कोई भी इस रेसिपी को बहुत ही ईजिली बना सकता है। तो यहाँ पर मैंने सोयाबीन को इसके अंदर डाल दिया है, देख सकते हैं सोयाबीन को मैंने पंद्रह मिनट तक पानी में भिगो के रखा था। उसके बाद इसको तीन से चार बार पानी से वॉश किया और अच्छे से इसके अंदर से पानी निचोड़ने के बाद हम यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं अब हम मसाले इसके अंदर ऐड करेंगे। तो लाल मिर्च पाउडर मैंने एक चम्मच डाला है इसके अंदर, नमक डाला है स्वाद के अनुसार। वन फोर टीस्पून जो मैंने हल्दी पाउडर का यूज़ किया है और एक छोटा चम्मच मैंने डाला है इसके अंदर गरम मसाला और एक छोटा चम्मच मैंने डाला है इसके अंदर धनिया पाउडर। धनिया पाउडर से खुशबू बहुत अच्छी आती है इसके अंदर। तो ये सारे मसाले हमने इसके अंदर डाल दिए हैं और इसको अच्छे से चला लेंगे। गैस की फ्लेम हमने फुल रखी हुई है। जब इसके अंदर हम चावलों को ऐड करेंगे उस वक्त हम इसकी गैस की फ्लेम जो है वो मीडियम से स्लो के बीच में करेंगे। तो सारी सब्जियों को हम इसके साथ मिक्स कर देते हैं। सोयाबीन का बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है ये रेसिपी। तो यहाँ पर देख सकते हैं सोयाबीन के साथ हम इसको पकाएंगे तकरीबन तीन से चार मिनट तक। गैस की फ्लेम यहाँ पर हम मीडियम करेंगे अब मसाले अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद, और इसको हम पका लेंगे कुछ देर के लिए, तकरीबन चार से पाँच मिनट। और ये देख सकते हैं ऑयल रिलीज़ होना स्टार्ट हो चुका है। तो बस अब हम इसके अंदर डाल देंगे चावल। चावलों को भी मैंने भिगो के तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए पानी में भिगोने के बाद उसको निकाल के रखा हुआ था। और यहाँ पर हम इसके अंदर कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है, जो कि हमारी इस बिरयानी को बहुत प्यारा सा कलर देगा। तो उसको इसमें इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद फिर अब हम इसके अंदर राइस को ऐड कर देंगे। ये देख सकते हैं राइस को मैं अब इसके अंदर डाल दूंगी। मसाला हमारा बनके तैयार है। सोयाबीन में बहुत अच्छा कलर आ गया, बहुत ही प्यारी खुशबू आई है और बहुत कलरफुल ये बिरयानी बनने वाली है। तो देख सकते हैं सब्जियां आप अपनी पसंद के हिसाब से इसके अंदर ऐड कर सकते हैं और सोयाबीन को ज़रूर ऐड करें, बहुत ज़्यादा स्वाद को बढ़ा देता है ये। तो यहाँ पर ये हमारा मसाला तैयार हो चुका है। तो अब मैं इसके अंदर चावलों को ऐड कर रही हूँ। चावलों को हम दो से ढाई मिनट तक चलाएंगे। चावल मैंने इसके अंदर डाल दिए, ये देखें। और इसके बाद मसाले को अच्छे तरीके से इसके अंदर हम मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हमें इसको डेढ़ से दो मिनट तक चावलों को पका लेना है। गैस की फ्लेम यहाँ पर हमने फिर से हाई कर दी है और चावल जब नीचे की तरफ से चिपकने लगेंगे, इसका मतलब है कि चावल हमारे भुन चुके हैं। तो हम इसके अंदर इतना पानी डालेंगे चावल जो है अच्छी तरीके से डिप हो जाए। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और ढक के मैं इसको डेढ़ से दो मिनट तक पका लूँगी। और इसके बाद इसके बाद जब चावल अच्छे से पक जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं चावल चिपकना स्टार्ट हो चुके हैं, यानी कि चावल अच्छे से भुन चुका है, मसाले के साथ मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसके अंदर पानी को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमें इसके अंदर इतना पानी डालना है कि ये जो चावल हैं और जो भी मसाले अच्छी तरीके से डिप हो जाएं। तो बिल्कुल ये सही मेज़रमेंट है इस बिरयानी को बनाने का। तो इस तरीके से हमने अच्छे से इसको चला लेना है और पूरा पानी से अच्छी तरीके से इसको डिप कर देना है, जिसमें चावल जो है वो अच्छी तरीके से कवर हो जाए। तो यहाँ पर पानी को हमने डाल दिया है और ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इसका लुक है। तो अब हम इसको फुल फ्लेम के ऊपर ही सबसे पहले तो हम इसको पकाएंगे और एक बार हमने बीच में चला लिया है, ये देखें।
तो इसको चला लेना है। एक से डेढ़ मिनट में ये पानी जो है अच्छी तरीके से जब इसका सूख जाएगा और थोड़ा थोड़ा सा इसका पानी रह जाएगा, उसके बाद हम इस गैस की फ्लेम बिल्कुल डिम कर देंगे, यानी कि बिल्कुल स्लो कर देंगे और इसको दम पे पकाएंगे, यानी कि धीमी आंच पे पकाएंगे। तो ये देख सकते हैं स्टेज के ऊपर जो है अब हम गैस की फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे और इसको अच्छे से ढक के और बिल्कुल धीमी आंच पे पकाएंगे। तो जब तक हमारी अब बिरयानी तैयार होती है, आप कर लीजिए एक छोटा सा काम भी। अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो थोड़ी भी पसंद आती है तो अपना फीडबैक हमारे साथ जरूर शेयर करें। तो ये देख सकते हैं बिरयानी बनने के बाद उसका लुक। फ्रेंड्स, इसको बनने में 15 से 20 मिनट लगते हैं और बहुत ज़्यादा इंस्टेंट ये रेसिपी बनती है, बहुत ज़्यादा खाने में स्वादिष्ट। तो ये देख सकते हैं पतीले में इसका लुक बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इसको हम रायते के साथ खाने वाले हैं। तो ये देख सकते हैं आप बिरयानी का लुक। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करें और ट्राई करके अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कि ये रेसिपी आपकी कैसी बनी है। तो आप इसको टेस्ट करें और जब तक आप इसको टेस्ट करते हैं मैं आती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, लेकिन उससे पहले मैं आपके प्लेट को कर देती हूँ तैयार और आप इसको टेस्ट करके बताइए कि कैसी बनी है ये हमारी सोयाबीन वेज बिरयानी। और अगर पसंद आती है तो शेयर करना तो बनता ही है, चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अपना प्यार और सपोर्ट इसी तरीके से हमारे साथ बनाए रखें। मैं आती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।